हम भारतिया और विशेश करके हम गुजराती और अमदावादी गब जब भी कोई चीज खरीदने जाते हैं या विक्री की बात आती हैं तो बराबर तोल मोल का हिसाब लगाते हैं एक-एक पैसे का हिसाब लगाते हैं गाटे और फाइदे के रूपरंग बराबर चकासते हैं जब हम एक छोटा सा बाइक भी खरीदने के लिए जाएं और बैंक से लोन ले जाएं तो दस बैंकों में चक्कर काटेंगे एक बैंक में दस-दस बार जाएंगे और कम रेट से कम उन्हिँ ग coração उसका जर्ण हिसाब लगाते हैं कैने बैंक फिर नव परसेंट बताती होघी है heavy और फिर हम हिसाब लगाते होंगे जोटार करते होंगे कि इतने परसंटीज ब्यात से अगर मैं बाइक लाता हूं और जब बैंक को मैं ब्यात समेध पैसे लोटाऊंगा तब मे तेरे बाई की किमत क्या बनेगी, कितने साल में बनेगी, ये बहुत बारीकी से देखते हैं, बैंक बाला भी ठक जाए, उतनी बार बैंक के दरवाजे पर जाते हैं, जड़ा यार कम करो, आठ परसंट में नहीं बाई ले सकता है, नव परसंट में ले सकता है, फड़ा कम करो, आदा परसंट भी कोई कम कर दें तो खुशी मनाते हैं यह हम भली भाती जानते हैं और अमदाबादी तो शायद बहुत अच्छी तरह जानते हैं लेकिन कर्परा कीजिए दोस्तो कोई ऐसा दोस्त ऐसी बैंक नहीं मिल सकती जैसे भारत को अबेशान जैसा दोस्त मिलाएं जपान जैसा दोस्त मिलाएं कगर कोई यह कहे कि बिना ब्याच के ही लोन ले लो और दस बीस नहीं पचास साल में चुकाना तो कोई यकीन करेगा क्या लोगों को ऐसा बैंक नहीं मिलते हैं लेकिन भारत को ऐसा दोस्त मिला है जिसने बुलेट ट्रेन के लिए 88,000 करोड रुपिया 88,000 करोड रुपी सिर्फ 0.1 प्रतिशन 0.8 प्रतिशत 22 दर से ये बुलेट ट्रेन के लिए पैसा देने का फैसला किया है बाहते हूं जिसना पॉपी सिर्फ दरांब मतश जए्सलू जर घर बुलेटोस्त